तो पिछले पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि लीन फैंग एंसेस्टर सुजू की बॉडी के अंदर डीमन स्पिरिट को रिफाइन कर रहा होता है, जिसे बाहर से मिस यांग युन और वो लेडी प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। लेकिन तभी वहां पर वही ओल्ड मैन आ जाता है जिसने साउटियन को पकड़ रखा होता है और वो उस अपने साथ और भी काफी ज्यादा लोगों को लाया हुआ होता है, जो कि वहां पे आते के साथ उन लोगों से कहता है कि मैंने सुना है कि एंसेस्टर सुजू की हालत काफी अच्छी नहीं है, तो मैं उनसे मिलने आया हूँ। जिस पर कि वो लेडी उन लोगों को मना कर देती है और वो कहती है कि एंसेस्टर सुजू की हालत अब काफ़ी ज़्यादा सुधर चुकी है और वो इस वक्त अपने कमरे में आराम कर रही है, तो इसलिए आप लोग उनसे अभी नहीं मिल सकते हैं और उन्हें वहाँ से जाने के लिए कह देती है। जिसपे कि यांग फैमिली का एल्डर वहाँ पे सामने आते हुए कह रहा होता है कि वो तो हम लोग एंसेस्टर सुजू से मिलने के बाद खुद ही डिसाइड कर लेंगे। और वो ये भी कहता है कि उसने सुना है कि मिस्टर यांग और युन ने किसी डिवाइन हब को मिस्टर सुजू को दिया था, जिसकी वजह से ही मिस्टर सुजू की हालत ऐसी हो गई है। जिसे सुनकर जो युन होती है वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और उन लोग को भला बुरा बोलने लगती है। और वो ये भी कहती है कि वो लोग हमेशा एंसेस्टर सू की मदद के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक रास्तों से होते हुए एकदम पावरफुल हर्ब लाया करते थे, लेकिन जो यांग फैमिली के जितने भी एल्डर्स हैं वो सभी निकम्मे हैं, जो कि जैसे ही एंसेस्टर सू की हालत खराब हुई नहीं वो लोग तुरंत यहाँ पे पहुंच गए, लेकिन आज तक उन लोगों ने एंसेस्टर सू के लिए कुछ भी नहीं किया है। जिसे सुनकर मिस यांग तुरंत ही युन का मुंह बंद कर देती है और मिस यांग उस एल्डर से कहती है कि यहाँ पर अब सब कुछ ठीक है और यहाँ तक कि एंसेस्टर सू की हालत भी सही है, तो आप लोग को यहाँ से अब चले जाना चाहिए। लेकिन वो ओल्ड मैन अपने आगे बढ़ते हुए कहता है कि मुझे तुम लोग पे कोई भी भरोसा नहीं है, तो मैं खुद से चेक करने के बाद यहाँ से जाऊंगा और अपनी पावर को रिलीज करते हुए उन लोग को वहां से हटाने की कोशिश करता है। जिसे देखकर वो जो लेडी होती है वो अपने पास से स्फीयर निकाल लेती है और सेकंड एल्डर से कहती है कि मुझे तुम्हारे इरादे को सही नहीं लग रहे हैं, तो तुम यहाँ से शांति से चले जाओ। जिस पर कि जो एल्डर होता है वहाँ पे आगे आते हुए कह रहा होता है कि तुम लोग को अच्छे से पता था कि एंसेस्टर सुजू मर रही है, लेकिन तुमने फिर भी हम सब में से किसी को भी नहीं बताया, तो आखिर तुम लोग का कौन सा इंटेंशन है। और वैसा कहते के साथ उन लोग को अपने पावर से अटैक कर देता है, जिसे देखकर जो यंग लेडी होती है वो अपनी स्फीयर की मदद से काफी आसानी से उसके अटैक को रोक देती है और वो अपनी मार्शल सोल को भी वहाँ बाहर निकाल लेती है। जिसे देखते के साथ वो जो एल्डर होता है वो भी अपनी डिवाइन स्वॉर्ड की क्लोन्स बनाते हुए उस पर अटैक कर देता है, जिसे देखकर वो यंग लेडी अपनी स्फीयर की मदद से उसे ब्लॉक करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन वो पीछे हो जाती है। और तभी जो वो जो एल्डर होता है अपनी स्वॉर्ड की बहुत सारी क्लोन बनाकर उस यंग लेडी पर अटैक कर देता है, जिसे देखते के साथ यंग लेडी अपनी स्फीयर की मदद से उसे ब्लॉक करने की भी कोशिश करती है, लेकिन वो उसमें घायल हो जाती है और वो हैरान भी होती है क्योंकि उस एल्डर के पास तीन डिवाइन स्वॉर्ड क्लोन मौजूद होती है, जिसपे कि वो एल्डर उसे बताता है कि ये तीनों स्वॉर्ड पे 50% कंट्रोल हासिल कर लिया है और जल्दी मैं इन तीनों स्वॉर्ड पर अपना पूरा 100% कंट्रोल हासिल कर लूंगा। और तभी हमें लीन फैंग को दिखाया जा रहा होता है, जो कि इस वक्त एंसेस्टर सुजू की बॉडी के अंदर उस डीमन को डिफाइन कर रहा होता है, लेकिन तभी लीन फैंग को साउटियान की divine dragon sword, bone sword और इमॉर्टल स्वॉर्ड की एनर्जी फील होती है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि इस वक्त वो तीनों स्वॉर्ड की एनर्जी यंग फैमिली की तरफ से आ रही होती है। और वापस से हमें उसी यंग लेडी को दिखाया जाता है जो वापस से अपना स्फीयर बाहर निकाल लेती है और अपनी पावर को बढ़ाते हुए उस ओल्ड मैन पर अटैक करने आगे बढ़ जाती है, जिसे देखते के साथ वो ओल्ड मैन अपने एक हाथ की पावर का यूज करते हुए उसकी स्पीयर को वहीं रोक देता है और कहता है कि ये लेडी एंसेस्टर सुजू को मारना चाहती है तो इस लड़की को पनिशमेंट जरूर देना चाहिए। और वैसा कहते के साथ उस लड़के को पीछे करते हुए अपने सभी डिवाइन स्वॉर्ड की मदद से उस पर अटैक कर देता है, लेकिन तभी वहाँ पर एक स्पिरिचुअल हैंड की मदद से उसके अटैक को डिस्ट्रॉय कर देता है कोई, और जिसकी वजह से वो ओल्ड मैन यहाँ पे पीछे हो जाता है। और तभी वहाँ पर लीन फैंग आ जाता है, जिसे देखते के साथ साउटियान उस इंसान के पास से भागते हुए लीन फैंग के पास जाने की कोशिश करता है, लेकिन वो आदमी उसे फिर से अपनी पावर की मदद से पकड़ लेता है, जिसे देखते के साथ लीन फैंग को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जो तुम मेरे स्पिरिचुअल पेट को बुली करने की कोशिश कर रहे हो। और लीन फैंग वहाँ पर सी ऑफ सोल रेलम का यूज करते हुए उस आदमी के ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर डालने लगता है, जिसे देखकर वो ओल्ड मैन काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और अपने पास से तीनों डिवाइन स्वॉर्ड की बहुत सारा क्लोन बनाते हुए लीन फैंग पे अटैक कर देता है, जिसे देखते के साथ जो लीन फैंग होता है वो अपनी मार्शल सोल को बाहर निकाल लेता है, जिसे देखकर वो ओल्ड मैन उस पर हंसने लगता है, उससे कहता है कि मेरी पावर अभी एक इमॉर्टल लेवल की पर्सन के बराबर है, तो तुम इस छोटी मोटी ट्रिक्स का यूज करते हुए मेरी अटैक से नहीं बच पाओगी। लेकिन तभी वो जो ओल्ड मैन होता है वो नोटिस करता है कि वो सभी स्वॉर्ड लीन फैंग की बात मान रहे होते हैं, जिसे देखकर जितने भी लोग होते हैं वो काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। और कुछ क्लैनमेट तो ये भी कह रहे होते हैं कि ये पक्का किसी दूसरी दुनिया की स्पेशल टेक्निक होगी। और तभी जो लीन फैंग होता है उस सभी स्वॉर्ड को वापस से उस ओल्ड मैन पे अटैक करने के लिए भेज देता है, जिसे देखते के साथ वो ओल्ड मैन अपने सामने में एक शील्ड बना लेता है। लेकिन थोड़ी देर में उसको समझ में आ जाता है कि वो लीन फैंग से अपनी छोटी मोटी स्किल्स की मदद से जीत नहीं पाएगा और अपने पास से एक स्पेशल स्पिरिचुअल बोतल निकालते हुए लीन फैंग के सभी अटैक को उसमें एब्जॉर्ब करने लगता है, जिसे देखते के साथ लीन फैंग भी अपने पास से रेड ड्रैगन फ्लेम से उस पर अटैक कर देता है, लेकिन वह बोतल उसे भी एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसे देखते के साथ जो वो ओल्ड मैन होता है वो काफी ज्यादा हंसने लगता है और लीन फैंग का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि मेरी बॉटल किसी भी तरीके की चीज को एब्जॉर्ब कर सकती है। इसे सुनते के साथ लीन फैंग हल्की सी चुटकी की मदद से ही उसके पूरे स्पिरिचुअल बोतल को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसकी वजह से वो ओल्ड मैन काफी ज्यादा घायल हो जाता है, जिसे देखकर उसका ग्रैंडसन होता है वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और उससे कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जो तुम मेरे एंसेस्टर को इतनी बुरी तरीके से घायल कर सकते हो, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। जिसे सुनते के साथ लीन फैंग अपने एक स्पिरिचुअल स्वॉर्ड की मदद से उसे तुरंत वहां पे मार देता है, जिसे देखकर साउटियन तुरंत लीन फैंग के पास वापस आ जाता है और वो ओल्ड मैन काफी ज्यादा गुस्सा होते हुए लीन फैंग से कहता है कि आज तुम्हें यही मरना होगा और तुम यहाँ से कहीं भी नहीं जा पाओगे। और वैसा कहते के साथ किसी टेक्निक का यूज करते हुए गॉड ऑफ थंडर की स्पिरिचुअल बॉडी को वहाँ पे बुला लेता है, जिसे देखकर मिस यांग और यून काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं क्योंकि ये एक फॉरबिडन टेक्निक होती है और उस ओल्ड मैन की पावर की वजह से वो स्पिरिचुअल बॉडी की पावर एक इमॉर्टल लेवल के बराबर की पहुंच गई होती है। और तभी वो ओल्ड मैन अपनी स्पिरिचुअल बॉडी की मदद से लिन फैंग पे लाइटनिंग अटैक करता है, लेकिन लिन फैंग अपने एक हाथ से ही उसे वहीं पर रोक देता है, जिसे देखते के साथ वो सभी लोग हैरान हो गए होते हैं क्योंकि वो एक फॉरबिडन टेक्निक होती है जिसकी पावर काफी ज्यादा होती है। लेकिन तभी वो ओल्ड मैन फिर से लिन फैंग पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन लिन फैंग अपने डिवाइन स्वॉर्ड की मदद से उसे तुरंत डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसकी वजह से वो ओल्ड मैन फिर से काफी ज्यादा घायल हो जाता है और वहां से अपने एक तलिस्मान की मदद से भागने की कोशिश करता है, लेकिन लिन फैंग अपने स्वॉर्ड से उस पर अटैक कर देता है। और ऐसा दिखाते के साथ हम लोग का ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।